इस लेक्चर में मैंने आपको एड्जॉर्प्शन फिनोमिनन के बारे में बताया था। एड्जॉर्प्शन क्या होता है? Higher concentration of the reacting species on the surface of adsorbent. तो जो आपकी स्पीशीज अटैच होती हैं आके किसकी सरफेस पर? एड्सॉर्बेंट की सरफेस पर, वो आपकी कहलाती है एड्सॉर्बेट। और जहाँ पर ये एड्सॉर्प्शन टेक्स प्लेस होता है वो आपका कहलाता है एड्सॉर्बेंट। क्या कहलाता है बेटा? एड्सॉर्बेंट। क्लियर हो गया कि नहीं? ये मैंने आपको एड्सॉर्प्शन के बारे में बताया था। उसके बाद मैंने आपको डिसॉर्प्शन बताया था। डिसॉर्प्शन क्या होता है कि जो रिएक्टिंग स्पीशीज का हायर कंसंट्रेशन है सरफेस के ऊपर, अगर हम नीचे से टेम्परेचर दे दें, क्लियर हो गया ना स्टूडेंट? क्या दे दें नीचे से हम टेम्परेचर दे दें तो वो आपकी जो स्पीशीज आपकी अटैच्ड है सरफेस के ऊपर वो बाहर आपकी रिमूव हो जाती है। मीन्स जो आपका एड्सॉर्बेट है वो रिमूव हो जाता है from the surface of adsorbent. तो वो प्रोसेस आपकी कहलाती है डीजॉर्प्शन। क्या कहलाती है? डीजॉर्प्शन। आज हम एक और टर्मिनोलॉजी पढ़ेंगे। एक तो आपने पढ़ा एड्सॉर्प्शन। अब देखो एड्सॉर्प्शन से मैं सिर्फ डी हटा के मैं बी लगा दूँ तो वो आपका बन जाएगा एब्जॉर्प्शन। अब ये एब्जॉर्प्शन क्या है और एड्सॉर्प्शन क्या है, तो हम इन दोनों के डिफरेंस के बेस पर समझेंगे कि एब्जॉर्प्शन क्या होता है और आपका एड्सॉर्प्शन क्या होता है, दोनों फिनोमिनन में बेसिक डिफरेंस क्या है। तो चलिएगा बेटा, आज का हमारा टॉपिक है difference between adsorption and absorption. देखिएगा बस ये यहाँ पर डी है, यहाँ पर क्या आ गया आपका A B, absorption. Clear student? तो आज का क्या टॉपिक है हमारा? Difference between adsorption and absorption. Clear? तो अब देखिएगा इस साइड में आपका ये लिख दिया मैंने एब्जॉर्प्शन और यहाँ पर मैंने आपका क्या लिख दिया है बेटा? एड्सॉर्प्शन। एड्सॉर्प्शन के बारे में मैं आपको बता भी चुकी हूँ, फिर दोबारा रिपीट करूँगी ताकि आपको दोनों के बीच का बेसिक डिफरेंस समझ में आ जाए कि एब्जॉर्प्शन क्या है और एड्सॉर्प्शन क्या है। देखो बेटा, जब क्या होता है, जब आपका जो एड्सॉर्बेंट होता है उसकी उसकी सिर्फ सरफे उसकी सरफेस पर नहीं बल्कि बल्क में आपका जो एड्सॉर्बेट है वो एंटर कर जाता है। कहाँ बेटा? बल्क में बिल्कुल। तो हम उस प्रोसेस को बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। क्या बोलते हैं? एब्जॉर्प्शन। ध्यान से सुनना कैसे होता है एब्जॉर्प्शन। जैसे मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दे दूँ कि ये जो स्पंज होता है, स्पंज को आप वाटर में डाल दो, ठीक है? तो स्पंज को आप वाटर में कभी डाल के देखना, एक वाटर, एक कंटेनर ले लो, एक कंटेनर में जैसे यहाँ मैं नीचे आपको समझा रही हूँ, देखो ये एक आपने ये कंटेनर लिया है। अब कंटेनर में आपने यहाँ पर क्या डाल दिया है? वाटर। ये आपका स्पंज है, ठीक है कि नहीं? ये आपका क्या है? स्पंज के, ये आपका स्पंज है। तो स्पंज को जैसे ही आप वाटर में डालते हैं, कहाँ डाला आपने इसको? वाटर में। तो जैसे ही आप स्पंज को वाटर में डालते हो तो आप देखोगे कि आपका जो स्पंज है वो आपका साइज में क्या कर गया है? स्वेल कर गया है।
स्पंज जो है वो आपका साइज में क्या कर गया है बेटा? स्वेल कर गया है। तो ये स्पंज आपका साइज में स्वेल क्यों कर जाता है? क्योंकि इसमें जो वाटर के पार्टिकल हैं वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं थ्रू आउट, पूरे में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं, ठीक है कि नहीं। तो हम इस प्रोसेस को बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। क्या बोलते हैं? एब्जॉर्प्शन। जैसे आपने देखा होगा गुलाब जामुन खाए हैं ना आप सबने, तो गुलाब जामुन को आपने देखा होगा कि जब हम चाशनी में डिप करते हैं तो चाशनी क्या है, पूरी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाती है उसके अंदर, गुलाब जामुन के अंदर, ठीक है कि नहीं। तो वो प्रोसेस आपकी क्या कहलाएगी बेटा, आपकी अगर डेली रूटीन का एग्जाम्पल लेना हो तो हम उस प्रोसेस को बोलते हैं आपका एब्जॉर्प्शन। क्या बोलते हैं बेटा? एब्जॉर्प्शन। क्लियर हो रही है ना मेरी बात, मैं क्या कह रही हूं आपको? तो जैसे स्पंज को वाटर में डाला तो वाटर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया पूरे स्पंज के ऊपर, that is absorption. आपने उसी तरह से सपोज कीजिएगा कि गुलाब जामुन देखा है तो गुलाब जामुन को आपने किस में डाला बेटा? चाशनी में डाल दिया। तो जैसे आप गुलाब जामुन बनने के बाद हम उनको चाशनी में डालते हैं तो वो चाशनी पूरे गुलाब जामुन के अंदर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाती है ताकि आपको मीठा टेस्ट आए, ठीक है। तो वो प्रोसेस आपकी क्या कहलाती है? एब्जॉर्प्शन, ठीक है। और जब आपका कोई सब्सटेंस सिर्फ आपका सरफेस पर एक्यूमुलेट होता है, कहां पर एक्यूमुलेट होता है बेटा? सरफेस पर। जो आपका एड्सॉर्बेट है वो सिर्फ सरफेस पर ही एक्यूमुलेट होता है, अंदर बल्क में नहीं जाता है, तो हम उसको बोलते हैं एड्सॉर्प्शन। क्या बोलते हैं बेटा? एड्सॉर्प्शन। जैसे मैंने पीछे भी आपको एड्सॉर्प्शन का एग्जाम्पल बताया था कि जैसे सपोज करो आप ब्लैक बोर्ड पे चौक से लिख रहे हो, किससे लिख रहे हो? ब्लैक बोर्ड पे चौक से, ठीक है कि नहीं। तो आप देखते होगे कि जो चौक के पार्टिकल हैं उन, वो ब्लैक बोर्ड की सरफेस पर एड्सॉर्ब हो जाते हैं। तो जो आपका बोर्ड है, ठीक है कि नहीं, वो आपका काम करता है किसका बेटा? एड्सॉर्बेंट का। और जो आपके पार्टिकल सरफेस पर एड्सॉर्ब हुए हैं वो काम करते हैं आपका एड्सॉर्बेट का। और ये प्रोसेस कहलाती है एड्सॉर्प्शन। आपने देखा कि चौक के पार्टिकल ब्लैक बोर्ड के अंदर घुस जाते हैं? नहीं, सिर्फ कहां पर रहते हैं? सरफेस पर। तो ये फिनोमिनन क्या कहलाता है आपका? एडजॉर्प्शन। क्या कहलाता है बेटा? एड्सॉर्प्शन। तो ये मैंने आपको बेसिक डिफरेंस बताया किसके बीच? एब्जॉर्प्शन और एड्सॉर्प्शन के बीच। जब कोई सब्सटेंस है उसके पार्टिकल यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएं बल्क के अंदर, पूरे के अंदर, तो वो एब्जॉर्प्शन। और जब सिर्फ सब्सटेंस जो है वो कहां पर एक्यूमुलेट हो जाए, सिर्फ सरफेस के ऊपर, तो हम उसको बोलते हैं एडजॉर्प्शन। अब जरा मैं यहां पर इनके बीच का फर्स्ट बेसिक डिफरेंस लिख रही हूं, क्या है? Substance, substance enters, enters and is uniformly distributed and uniformly distributed into the bulk, into the bulk.
पूरे में होल में आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड। ये एग्जांपल दिया मैंने स्पंज को वाटर में डालने का, तो वाटर के पार्टिकल आपका स्पंज फूल जाता है पानी में डालने पर, क्यों? क्योंकि वाटर के मॉलिक्यूल उसके अंदर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो गए हैं बेटा, ठीक है कि नहीं। इसीलिए ये क्या बोलते हैं, ये फिनोमिनन आपका एड्सॉर्प्शन नहीं एब्जॉर्प्शन। और जब हम बात सिर्फ सरफेस की करें कि कोई सब्सटेंस सिर्फ सरफेस पर एक्यूमुलेट हो रहा है, तो वो फिनोमिनन आपका एड्सॉर्प्शन। ब्लैक बोर्ड पर चौक से लिखना, that is adsorption. उस चौक को डस्टर से साफ करना, रिमूव करना, ठीक है कि नहीं, तो वो भी आपका एक तरह का क्या है, एड्सॉर्प्शन। चौक के पार्टिकल आप देखोगे कि जो आपका डस्टर है उसकी सरफेस पर आपके एड्सॉर्ब होते हैं, that is also adsorption. तो हम बोलेंगे, क्या देखेंगे इसके बारे में, क्या लिखेंगे एड्सॉर्प्शन में, substance accumulate, substance accumulate on the surface, accumulate on the surface but does not, but does not enter to the bulk, enter into the bulk. Bulk में नहीं जाते, सिर्फ सरफेस पर रह जाते हैं, तो हम उस फिनोमिनन को बोलते हैं क्या बेटा, एड्सॉर्प्शन। तो आपने दोनों में एक बेसिक डिफरेंस देख लिया होगा कि जब बल्क में यूनिफॉर्म, पूरे बल्क में आपके यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए तो एब, और जब आपके बल्क में पूरे सिर्फ सरफेस पर रहें, बल्क में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, तो वो आपका एड्सॉर्प्शन। तो हम दूसरा बेसिक डिफरेंस क्या लिख देंगे एब्जॉर्प्शन में, it is क्या है बेटा, it is a bulk phenomenon, it is a bulk phenomenon, ठीक है। और अगर हम इसकी बात करें एड्सॉर्प्शन की, तो ये सिर्फ सरफेस पर एक्यूमुलेट होते हैं, तो हम बोलेंगे it is a surface phenomenon. कैसा फिनोमिनन होता है एड्सॉर्प्शन? सरफेस फिनोमिनन होता है। अब जरा तीसरा जो बेसिक डिफरेंस है वो जरा ध्यान से सुनिएगा। देखो बेटा, जैसे आपके स्पंज में वाटर के पार्टिकल एंटर कर रहे हैं तो एक बराबर रेट से करेंगे, बराबर रेट से आपका पूरा अंदर यूनिफॉर्मली आपका डिस्ट्रीब्यूट होगा। क्या चीज आपका वाटर जो है। क्लियर हो रही है ना मेरी बात? लेकिन अगर हम एड्सॉर्प्शन की बात करें, जैसे ये सरफेस लेके चल रही हूं मैं, ये मेरा हाथ, ये सपोज करो ये सरफेस है, ठीक है कि नहीं, तो शुरू में जाके जैसे कोई पार्टिकल इसके ऊपर अटैच होना शुरू कर रहे हैं, तो पार्टिकल जैसे ये ले लो, यहाँ मैं आपको ये बना के दिखा रही हूँ, जैसे सपोज करो ये आपकी सरफेस है, ठीक है, इसके ऊपर ये आपके एड्सॉर्बेट के पार्टिकल जो है वो धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, एक्यूमुलेट हो रहे हैं, तो आपको देख रहे हो कि सरफेस आपकी भरती जाएगी धीरे धीरे, ठीक है। शुरू में जब पार्टिकल नहीं है तो जैसे ही आप पार्टिकल को एब्जॉर्ब करवाओगे तो वो क्या है, स्पीड उनकी हाई होगी। कैसी हाई, कैसी स्पीड होगी बेटा उनकी, हाई होगी कि नहीं होगी?
ठीक है, क्लियर हो गया ना मेरी बात? हाई स्पीड होगी उनकी, और जैसे ही वो आपके सरफेस के ऊपर क्या हो जाएँगे बेटा, कंप्लीटली आपके एक्यूमुलेट हो जाएँगे, पूरे आपकी सरफेस फिल हो जाएगी। तो अब बताओ क्या स्पीड जो वो उसी रेट से उसी रेट से एड्जॉर्बेट, एड्जॉर्ब हो जब पाएँगे? नहीं हो पाएँगे। क्यों? क्योंकि अब सरफेस आपकी फिल हो रही है, तो अब जो आपकी रेट है वो धीरे धीरे स्लो हो जाएगी। तो हम अगर एड्जॉर्प्शन की बात करें तो इसकी जो रेट है वो स्टार्टिंग में रैपिड होती है, और समझ गए ना, रैपिड होती है बिगनिंग में, और बाद में रेट क्या होती जाती है, घटती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। क्लियर हो गई ना मेरी बात? स्टार्टिंग में आपकी रेट स्लो हो, फास्ट होती है, क्यों? क्योंकि सरफेस एम्प्टी होती है, और जैसे जैसे आपके एड्जॉर्बेट के मॉलिक्यूल एड्जॉर्ब हो गए, सरफेस फिल होती जाएगी, तो रेट जो है वो आपकी क्या होती जाएगी बेटा, स्लो हो जाएगी। तो हम बोलेंगे इसमें क्या लिखेंगे, जबकि इसमें एक बराबर रेट से होगा क्योंकि पूरे में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होना है, तो हम बोलेंगे absorption, adsorption occurs at uniform rate. Adsorption, sorry, absorption occurs at uniform rate, एक बराबर रेट से होता है। लेकिन अगर हम बात करें एड्जॉर्प्शन की, तो एड्जॉर्प्शन के बारे में हम क्या बोलेंगे, adsorption is, adsorption is rapid in the beginning, adsorption is rapid in the beginning, but क्या होगा, its rate, but its rate slowly decreases, but its rate slowly decreases. Clear हो गया ना स्टूडेंट? बिगनिंग में रैपिड होता है, क्यों? क्योंकि सरफेस एम्प्टी होती है, और जैसे जैसे एड्जॉर्ब, एड्जॉर्बेट के मॉलिक्यूल इसकी सरफेस पर अटैच होते जाते हैं, आपकी जो रेट है वो डिक्रीज होती जाती है। तो ये थर्ड बेसिक डिफरेंस हो गया आपका किसके बीच में बेटा, एब्जॉर्प्शन और किसके बीच में, एड्जॉर्प्शन के बीच में। क्लियर? अब अगला पॉइंट देख लीजिएगा, फोर्थ पॉइंट की अगर हम बात करें तो हम बोलेंगे कि नीदर, ये क्या होता है, नीदर एक्सोथर्मिक नॉर एंडोथर्मिक। ना तो ये एक्सोथर्मिक होता है और ना ही एंडोथर्मिक होता है। स्पंज को आपने वाटर में डाला तो बताओ क्या होगा, स्पंज को वाटर में डालने पर क्या पानी गर्म हो जाएगा? नहीं होगा ना, जैसा है वैसा ही रहेगा। It means ना तो हीट एब्जॉर्ब हो रही है और ना ही हीट इवॉल्व हो रही है। लेकिन अगर हम बात करें एड्जॉर्प्शन की, ध्यान से सुनिएगा बेटा, एड्जॉर्प्शन में आपका क्या होता है, जब आपके एड्जॉर्बेट के मॉलिक्यूल सरफेस पर अटैच होते हैं तो उनमें आती है स्टेबिलिटी, और जहाँ स्टेबिलिटी आती है वहाँ पर एनर्जी रिलीज होती है। क्या होती है बेटा, एनर्जी रिलीज। इसको अभी मैं आगे और डिस्कस करने वाली हूँ इस पॉइंट को, तो अभी आप इतना ही समझ लीजिए कि जब मॉलिक्यूल एड्जॉर्बेट के अटैच होते हैं एड्जॉर्वेंट पर, ठीक है, तो उनमें आती है स्टेबिलिटी, एक बॉन्ड बनता है उनके बीच में, और स्टेबिलिटी आती है तो बाहर निकलती है एनर्जी। मींस आपका एड्जॉर्प्शन कैसा होता है बेटा, एक्सोथर्मिक। तो आप बोलोगे adsorption is Exothermic in nature. Adsorption is exothermic in nature. Clear हो गया ना स्टूडेंट्स? अब आइएगा, अब जरा इसके एग्जाम्पल के बारे में देख लेते हैं। एब्जॉर्प्शन और एड्सॉर्प्शन का एक केमिस्ट्री की लैंग्वेज में मैं आपको एग्जाम्पल दे देती हूँ, जैसे ध्यान से सुनिएगा। अगर सपोज करो आपने वाटर वेपर्स में डाला है कौन सी चीज, कैल्शियम क्लोराइड। क्या डाला है आपका? Calcium chloride. तो आप बोलोगे यूनिफॉर्म क्या होता है, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होता है आपका, एक बराबर uniform distribution of water vapours, uniform distribution of water vapours कहां पर, throughout the body of, throughout the body of क्या, कैल्शियम क्लोराइड। जो आपने कैल्शियम क्लोराइड, जैसे आपने ये देखो यहां पर मैं ये इसका डायग्राम बना दूं, जैसे ये आपने वाटर वेपर लिए हैं, इसमें ये आपने डाल दिया है क्या चीज बेटा, CaCl2। क्या डाला है, CaCl2। तो ये जो वाटर के मॉलिक्यूल हैं ये सरफेस पर नहीं बेटा, कहाँ चले जाएंगे, पूरे बल्क में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएंगे आपके ये वाटर के मॉलिक्यूल। ठीक है, तो ये फिनोमिनन आपका किसको बताता है, एब्जॉर्प्शन को, uniform distribution of water vapour और थ्रू आउट the body of किसकी, कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम क्लोराइड डालोगे तो पूरे अंदर बल्क तक जाएगा आपका वाटर, क्लियर, यूनिफॉर्म रेट से। और अगर सपोज करो ये मैं दूसरा एग्जांपल ले लूं इसका इधर एड्सॉर्प्शन का, तो आप बोलोगे higher concentration, higher concentration of water vapours, higher concentration of water vapours on the surface of silica gel, on the surface of silica gel, silica gel लिया जैसे, उसी वाटर में मैंने क्या डाला है, अब कैल्शियम क्लोराइड नहीं है, आपका वाटर है बेटा। ये देखो, ये वाटर में मैंने डाल दिया है आपकी क्या चीज, silica gel. What is this, silica gel. जैसे ही वाटर में मैंने सिलिका जेल डाला है तो आप देखोगे कि जो वाटर के पार्टिकल हैं वो अंदर नहीं गए बल्क में, सिर्फ कहां पर आपके अटैच हो गए ये वाटर के पार्टिकल सिर्फ कहां पर अटैच हो गए हैं बेटा, सरफेस पर। तो मींस इनका जो कंसंट्रेशन है वाटर के पार्टिकल का वो कहां ज्यादा है, सरफेस पर, सिलिका जेल के अंदर एंटर नहीं किए हैं। तो ये फिनोमिनन आपका एड्सॉर्प्शन। उसी वाटर को मैंने कैल्शियम क्लोराइड में डाला तो कैल्शियम क्लोराइड में वाटर के मॉलिक्यूल का क्या हो जाता है, एब्जॉर्प्शन। और उसी वाटर को मैंने सिलिका जेल में डाला, सॉरी उसी वाटर में मैंने सिलिका जेल डाला, तो सिलिका जेल की सरफेस पर होता है क्या, सरफेस फिनोमिनन होता है, मींस that is adsorption. जो पार्टिकल है एड्सॉर्बेट के वो आपके कहाँ एड्सॉर्ब होते हैं, सिर्फ सरफेस पर, बल्क में नहीं जाते हैं बेटा। तो फिनोमिनन आपका एड्सॉर्प्शन। मुझे लग रहा है अब मैंने जितने पॉइंट आपको समझाए हैं वो समझ में आगे होंगे। एब्जॉर्प्शन पूरे बल्क में होने वाला फिनोमिनन है और एड्सॉर्प्शन सिर्फ सरफेस पर होने वाला फिनोमिनन है। एड्सॉर्प्शन जो है वो आपका, यहाँ से सॉरी पहले एब्जॉर्प्शन बताऊं, एब्जॉर्प्शन जो है वो आपका एक बराबर रेट से चलता है क्योंकि पूरे बल्क में आपकी एंट्री होनी है किसकी, सब्सटेंस की।
यूनिफॉर्म एक बराबर रेट से चलता है। लेकिन अगर हम एड्जॉर्प्शन की बात करें तो एड्जॉर्प्शन जो है बेटा, क्योंकि स्टार्टिंग में सरफेस आपकी वेकेंट होती है तो एड्जॉर्प्शन स्टार्टिंग में बहुत फास्ट स्पीड से होता है सरफेस को फिल करने के लिए। लेकिन जैसे जैसे आपकी सरफेस जो है वो क्या होती जाती है, कवर अप होती जाती है, तो आपकी जो रेट है वो डिक्रीज होती जाती है। तो स्टार्टिंग में ये फास्ट होता है एड्जॉर्प्शन और धीरे धीरे स्लो होता जाता है। और अगर हम एब्जॉर्प्शन की बात करें ना तो ये एक्सोथर्मिक होता है ना ही एंडोथर्मिक। लेकिन अगर हम बात करें एड्जॉर्प्शन की, तो एड्जॉर्प्शन में बेटा जब सरफेस पर पार्टिकल जुड़ते हैं, कहां पर सरफेस पर पार्टिकल जुड़ते हैं तो उनके बीच में बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, और बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है तो क्या रिलीज होती है, एनर्जी। तो इसलिए एड्जॉर्प्शन कैसा होता है, एक्सोथर्मिक। तो ये मैंने आपको बेसिक डिफरेंस बता दिया किसके बीच, एड्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन के बीच में। अब जरा हम एक नया कॉन्सेप्ट और पढ़ेंगे बेटा, sorption, S O R P T I O N, that is sorption. Sorption क्या चीज है? एक मैंने आपको डिसॉर्प्शन बताया था। डिसॉर्प्शन मीन्स यहाँ डी ई लग गया आपका, वहां पर क्या था आपका, जो आपका किसके मॉलिक्यूल थे बेटा, एड्सॉर्बेट के, उनका रिमूव हो जाना एड्सॉर्बेंट की सरफेस से, क्या देने पर, या तो टेम्परेचर या प्रेशर, वो आपका क्या कहलाता था बेटा, क्या बोलते थे हम उसको, ध्यान से सुनिएगा, क्या कहते थे उसको हम, उसको हम बोलते थे डिसॉर्प्शन। अब हम एक नया वर्ड पढ़ रहे हैं सॉर्प्शन। अब ये सॉर्प्शन क्या है देखिएगा, पहले मैं इसकी डेफिनेशन दे देती हूँ फिर आपको समझाती हूँ। A phenomenon, a phenomenon in which, in which both, क्या आपका adsorption, in which both adsorption and absorption, and absorption occur simultaneously, occur simultaneously, हो गया बेटा, is called sorption. क्या कहलाता है वो आपका बेटा, सॉर्प्शन कहलाता है, S O R P T I O N. जिसमें एड्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन दोनों हों वो फिनोमिनन आपका सॉर्प्शन कहलाता है, S O R P T I O N, that is sorption. क्या मीनिंग है सॉर्प्शन का, ध्यान से सुनिएगा। एड्जॉर्प्शन भी हो, मतलब जैसे ये मैंने आपका लिया एड्सॉर्बेंट, क्या लिया, एड्सॉर्बेंट, तो एड्सॉर्बेंट पर जो एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल हैं, ध्यान से सुनना बेटा, एड्सॉर्बेट के जो मॉलिक्यूल हैं, एड्सॉर्बेट जो सरफेस पर जुड़ता है, एड्सॉर्बेंट जिसकी सरफेस पर ये सारा काम होता है, तो हमने कहा जो एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल हैं वो सिर्फ सरफेस पर ही नहीं है आपके, कहाँ आ गए हैं, बल्क में भी आ गए हैं। जब सरफेस के साथ साथ मॉलिक्यूल कहाँ आ जाएं आपके, बल्क में भी आ जाएं, तो हम उस प्रोसेस को क्या नाम देते हैं, सॉर्प्शन। क्या बोलते हैं बेटा, सॉर्प्शन। जब दोनों साथ साथ हों, सरफेस पर भी और बल्क में भी, then it is known as sorption. ठीक है, इसका सबसे कॉमन एग्जाम्पल होता है बेटा डाइंग ऑफ फैब्रिक।
डाइंग ऑफ फैब्रिक, ठीक है। आपने जैसे देखा होगा आपकी मम्मा कभी दुपट्टे को डाई करने के लिए देते हैं, ठीक है कि नहीं। तो डाई होने के बाद आप देखते होंगे कि जो डाई के पार्टिकल हैं वो सिर्फ उसकी सरफेस पर ही नहीं रहते हैं, पूरे आपके दुपट्टे के ऊपर आ जाते हैं। मीन्स वो यूनिफॉर्मली भी डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं, सरफेस पर भी दिखाई देते हैं, ठीक है कि नहीं, और आपके पूरे में डिस्ट्रीब्यूट भी हो जाते हैं। तो मीन्स वो आपका किसका एग्जाम्पल है? सॉर्प्शन का। किसका एग्जाम्पल है बेटा? सॉर्प्शन का। क्लियर हो रही है ना मेरी बात, मैंने क्या कहा? What do you mean by sorption? Clear है? जिसमें एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन आपके दोनों हो वो आपका कहलाता है सॉर्प्शन। क्या कहलाता है बेटा? सॉर्प्शन। तो एक और टॉपिक आपका कंप्लीट हो गया, क्या बताया मैंने? सॉर्प्शन। अब जरा एक क्वेश्चन हम और कर लेते हैं। आपने देखा कि जब एड्सॉर्बेंट की सरफेस पर एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल जुड़ते हैं तो मैंने कहा उनके बीच बॉन्ड बनते हैं, ठीक है। तो आपको एक क्वेश्चन होता है कि बॉन्ड बनते हैं तो क्या प्रॉब्लम, क्या अराइज होता है। तो हम एक क्वेश्चन लिख रहे हैं यहाँ पर, वाई, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, why adsorption is exothermic in nature. ध्यान से सुनिएगा बेटा, why adsorption is exothermic in nature. Adsorption क्या है? एड्सॉर्प्शन बार बार बता रही हूं आपको। आपने कभी कोई सूटकेस खरीदा होगा तो देखा होगा उस सूटकेस के अंदर एक छोटा सा पाउच डला हुआ आता है कई बार। उस पाउच में एक्चुअल में क्या होता है बेटा? उस पाउच में होता है सिलिका जेल। क्या होता है? सिलिका जेल, ताकि आपका जो सूटकेस है उसके अंदर मॉइस्चर ना आए। इस चीज को देखने के लिए उसमें सिलिका जेल का छोटा सा पाउच डला होता है। तो सिलिका जेल मॉइस्चर को क्या करता है? एड्सॉर्ब। देख लीजिएगा आप, कभी भी आप कोई न्यू चीज खरीदने जाते हैं जहां पर लगता है कि उसमें मॉइस्चर हो सकता है, देखना उसमें छोटे छोटे पाउच आपको सिलिका जेल के मिलते हैं। वो सिलिका जेल के पाउच क्यों डले होते हैं आपके? ताकि वहां पर आपका मॉइस्चर ना हो पाए, नमी जो आपका मॉइस्चर जो है वहां पे कंटेन नहीं हो पाए, उसके लिए छोटे छोटे पाउच उन्होंने सिलिका जेल के आपके डाले होते हैं, ठीक। तो अब एड्सॉर्प्शन एक्सोथर्मिक क्यों होता है, इस प्रोसेस को जरा ध्यान से सुनिएगा। सपोज कीजिएगा ये आपकी मैंने सरफेस ली है, किसकी बेटा? एड्सॉर्बेंट की। किसकी सरफेस है ये आपकी? एड्सॉर्बेंट, जिसकी सरफेस पर सारा काम होना होता है। ये सपोज करो आपका एड्सॉर्बेंट सरफेस है, क्लियर हो गया। और ये आपके मॉलिक्यूल हैं किसके बेटा? एड्सॉर्बेट के। किसके मॉलिक्यूल हैं? एड्सॉर्बेट के। तो जब एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल एड्सॉर्बेंट की सरफेस के कांटेक्ट में आते हैं, देखिएगा ये इनकी कांटेक्ट में आए और ये इनके बीच बन गए बॉन्ड, इनके बीच बनते हैं बॉन्ड बेटा। यहां से सुन लीजिएगा, जबकि आप जब भी आपके ये आपके एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल सरफेस पर आकर अटैच होते हैं तो इनके बीच बनते हैं बॉन्ड। बॉन्ड दो तरह के होते हैं, वीक बॉन्ड भी होते हैं जिनको वैंडरवॉल फोर्स कर, कहते हैं, और स्ट्रॉन्ग केमिकल बॉन्ड भी होते हैं। आगे इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे हम, तो अभी तो सिर्फ इतना देख लीजिएगा कि एड्सॉर्बेंट की सरफेस है, उस पर एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल आके अटैच हो गए हैं by the help of bonds, ठीक है। अब देखो बेटा, अभी तक ये पार्टिकल जो पार्टिकल है तो ये मूवमेंट कर रहे थे, मूवमेंट कर रहे थे मींस इनकी क्या ज्यादा थी? एनर्जी। क्या ज्यादा थी इनकी? एनर्जी। और एड्सॉर्बेंट तो खैर इसमें पार्टिकल क्लोजली हैं, लेकिन एड्सॉर्बेट के मॉलिक्यूल की क्या ज्यादा थी? एनर्जी। अब जैसे ही इन्होंने एड्सॉर्बेंट के साथ आके क्या बनाया बेटा? बॉन्ड। तो आपको पता है जहाँ बॉन्ड बनता है वहाँ पर क्या आती? बॉन्ड बनेगा दो चीजों के बीच में, तो वहाँ स्टेबिलिटी आएगी, और जैसे ही स्टेबिलिटी आती है वहाँ से रिलीज होती है एनर्जी। क्या रिलीज होती है? एनर्जी। इसीलिए एड्सॉर्प्शन नेचर में कैसा होता है? एक्सोथर्मिक। एनर्जी का रिलीज होना किसी प्रोसेस में, that is exothermic. ठीक, क्यों? क्योंकि एनर्जी आपको पता है is inversely proportional to stability. तो अभी तो फिलहाल इनकी एनर्जी ज्यादा है तो इनकी स्टेबिलिटी कम है। एड्सॉर्बेंट के सरफेस पर आकर इन्होंने क्या बना लिया? बॉन्ड। बॉन्ड बनाते ही क्या हो गया? इनमें से क्या बाहर निकल गई बेटा? क्या बाहर रिलीज हुई? क्या रिलीज हुई बताइएगा? रिलीज हुई क्या? एनर्जी। एनर्जी रिलीज हुई तो क्या आ गई बताइएगा? स्टेबिलिटी। ठीक है कि नहीं? और जहाँ स्टेबिलिटी आती है वहाँ से एनर्जी निकलती है, तो प्रोसेस is exothermic. कैसे प्रोसेस? एक्सोथर्मिक। तो यहाँ जरा आप लैंग्वेज में लिख देते हैं, during the phenomenon, during the phenomenon of adsorption, adsorbent surface, adsorbent surface form bond, bond बनाती है ना किसके साथ? बॉन्ड विद, बॉन्ड विद किसके साथ बेटा? एड्सॉर्बेट मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल विच क्या करता है? विच बॉन्ड बना तो which increase the stability, which increase the stability and releases energy, and releases energy. Therefore, therefore adsorption is exothermic in nature. Clear हो गया बेटा? तो मेरे को लगता है अब आपको अच्छे से ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि एड्सॉर्प्शन is exothermic क्यों होता है नेचर में। क्लियर? Thank you students.